आज देश भर में वैष्णव संप्रदाय के लोग कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार मना रहे हैं। वैसे तो इस बार दो दिन जन्माष्टमी मनाई जा रही है। इसकी तिथि 11 अगस्त को 9 बजे लगी थी, जो आज 12 अगस्त को सुबह 11 बजे तक रहेगी। इस दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही इस दिन उनकी प्रतिमा को खास रूप से सजाया जाता है और माखन जो उन्हें बहुत प्रिय है, उन्हें रखने से वे बहुत प्रसन्न होते हैं। हर साल भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कृष्ण जन्माष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। वहीं अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र के समय के आधार पर कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत दो दिन तक मनाया जाता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस दिन श्री कृष्ण को किस तरह से प्रसन्न किया जा सकता है और किन किन चीज़ों से वो प्रसन्न होते हैं। मान्यता है कि आज के दिन भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, इसलिए आज के दिन सुबह उठते से ही सूर्य को नमस्कार कर पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख कर बैठें। साथ ही हाथ में जल और पुष्प लेकर संकल्प करें। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति या चित्र स्थापित करें। वहीं विधि विधान से पूजन करें। उसके बाद प्रभु कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त करें। इस दिन कई लोग व्रत भी रखते हैं, तो यदि आप भी व्रत रख सकते हैं तो करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस दिन भक्तों की हर मनोकामना पूरी की जा सकती है। वहीं इस दिन जिन लोगों का चंद्र कमज़ोर है, विशेष रूप से कृष्ण भगवान की पूजा करें। हिंदू मान्यताओं में इस दिन को सबसे अधिक कान्हा के बाल गोपाल स्वरूप की पूजा की जाती है।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।